Hello friends, welcome to my YouTube channel, myself Prachi Tiwari from infiniteonlineclasses. Friends, आज है 13 जून 2020 और 13 जून 2020 के करंट अफेयर के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आज हम उन पर डिस्कस करेंगे। उनसे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको भी हम बताएंगे, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिए और ध्यान से देखिए। वीडियो के लास्ट में हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में एंटी कोविड नाइन्टीन वैक्यूम क्लीनर किसने बनाया? तो इसका सी ऑप्शन सही है, डॉक्टर सम्राट घोष। डॉक्टर सम्राट घोष ने अभी जल्दी में ही एंटी कोविड नाइन्टीन वैक्यूम क्लीनर बनाया है। ये इन्होंने इस उपकरण को पंजाब के मोहाली स्थित Indian Institute of Science Education and Research के एक प्रतिष्ठित शोध संस्थान में बनाया गया है। यह उपकरण विकसित करने वाले यहाँ के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर सम्राट घोष ने बताया कि यह जो खोज है, यानी कि जो वैक्यूम क्लीनर है, ये फर्श, दीवार, टेबल इत्यादि जगहों पर आराम से सैनिटाइज करके वहाँ पर उसको सुरक्षित किया जा सकता है और इसको डब्ल्यू एच ओ ने भी मान्य कर दिया है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने खेल को अनिवार्य विषय के रूप में मान्यता दी है? तो हमारे खेल मंत्री यानी किरण रिजिजू ने अभी मैं बताया कि देश की नई शिक्षा नीति में खेल को अनिवार्य पाठ्यक्रम के रूप में जोड़ा जाए। अभी तक खेल को एक वैकल्पिक विषय के रूप में जोड़ा गया था, लेकिन अब खेल को एक अनिवार्य विषय के रूप में जोड़ दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना से संबंधित अफवाहों को रोकने के लिए हिंदी चैट बॉट किसने लॉन्च किया? तो इसका सी ऑप्शन सही है, I F G N ने। I F G ने अभी जल्दी में ही जो कोरोना से रिलेटेड गलत अफवाहें फैल रही हैं उनको रोकने के लिए हिंदी चैटबॉट लॉन्च किया। और I F G N का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल फैक्ट चेकिंग नेटवर्क ने भारत में कोविड नाइन्टीन संबंधी जितने भी फैक्ट्स हैं उनको सही तरीके से लोगों के सामने प्रस्तुत करने के लिए ये लॉन्च किया गया है हिंदी चैटबॉट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर वेलु वेणुगोपाल का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वे आर एस एस के वरिष्ठ प्रचारक थे। अगर आर एस एस की बात करें तो आर एस एस का पूरा नाम है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और इसके ये वरिष्ठ प्रचारक भी थे और भारतीय मजदूर संघ यानी बी एम एस के ये पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष भी थे। और इनका भी जल्दी में ही केरल के कोच्चि में देर रात एक निजी हॉस्पिटल में छियानबे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। इनका जन्म 1925 ईस्वी में उत्तरी केरल के नीलांबर शाही परिवार में हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी यानी इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का कौन सा वार्षिकोत्सव मनाया गया है? तो इसका डी ऑप्शन सही है, पंचानबेवा। यानी अभी जो है ICC Indian chamber of commerce का जो है पंचानबे साल पूरे हो चुके हैं और इसकी अभी जल्दी में ही वार्षिकोत्सव मनाई गई है और इसकी अध्यक्षता माननीय नरेंद्र मोदी जी ने की है। उन्होंने जो देश के उद्यमी हैं उनको प्रोत्साहित किया है और देश की अर्थव्यवस्था को सही रखने के लिए सहयोग देने का निवेदन किया है और आईसीसी का हेडक्वार्टर कोलकाता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत कब हुई और किसने की? तो इसका बी ऑप्शन सही है, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने अभी जल्दी में ही बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत की है। अभी जल्दी में ही अंतर्राष्ट्रीय बाल श्रम निषेध दिवस मनाया गया, तभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इस योजना का शुभारंभ किया है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अभी जल्दी में ही घोषणा किया है कि जो लोग भी बाल श्रम करवाते हैं, यानी बच्चों से काम करवाते हैं, मजदूरी करवाते हैं, उनको 10 साल की सजा और 5 लाख रुपए जुर्माना के रूप में देना पड़ेगा। उन्होंने ये कानून बहुत ही सख्त बना दिया है। अब उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो अभी जल्दी में ही जियो टैग कम्युनिटी किचन बनाने वाला ये पहला राज्य था और वर्चुअल अदालतों के जरिए सुनाई करने, सुनवाई करने वाला उत्तर प्रदेश पूरे इंडिया का पहला राज्य है। प्रवासी राहत मित्र ऐप, आयुष कवच ऐप, ये भी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने ही लॉन्च किया है और आरोग्य सेतु ऐप अनिवार्य करने वाला भी उत्तर प्रदेश पहला राज्य बना है। इसकी राजधानी है लखनऊ। यहाँ के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ और यहाँ की गवर्नर हैं आनंदी बेन पटेल। और उत्तर प्रदेश का जो राजकीय पशु है वो है बारासिंघा, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय पक्षी है सारस। और अगर हम लास्ट चीज बात करें यानी कि राजकीय वृक्ष, तो वो है अशोक का वृक्ष। ये सारे इन्फॉर्मेशन थी उत्तर प्रदेश के बारे में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया गया? तो इसको अभी जल्दी में यानी कि कल ही 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया गया है। अब अगला क्वेश्चन है, एनआईआरएफ 2020 में टॉप पर कौन रहा है? तो इसका आंसर होगा IIT Madras. IIT Madras NIRF 2020 में सबसे एक नंबर पर रहा, मतलब टॉप पे रहा है। अगर इसकी बात करें, अगर एनआईआरएफ की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क और इसमें आईआईटी मद्रास फर्स्ट नंबर पर है और आईआईएससी बेंगलुरु दूसरे नंबर पर है और तीसरे नंबर पर आईआईटी दिल्ली है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? इसका बी ऑप्शन सही है MIT. MIT Q world university ranking में टॉप पर रहा है, मतलब वन पर रहा है। और ये यूनिवर्सिटी अमेरिका से ही है। और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी सेकंड नंबर पर है और ये दोनों यूनिवर्सिटियां जो है अमेरिका की ही हैं। इसमें भारत की सिर्फ आठ यूनिवर्सिटीज़ ली गई हैं, जिसमें से आईआईटी बॉम्बे पचहत्तरवें नंबर पर है। ये जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग है ये टॉप 500 यूनिवर्सिटीज़ का समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पैंसठ वर्ष पुराने गौ हत्या अधिनियम में संशोधन किया है? तो इसका सी ऑप्शन सही है, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने पैंसठ साल पुराने गौ हत्या अधिनियम में अभी जल्दी में ही संशोधन किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ओडिशा हाई कोर्ट का नया न्यायाधीश किसको बनाया गया? इसका बी ऑप्शन सही है, सावित्री राठौर। सावित्री राठौर को उड़ीसा हाई कोर्ट का नया न्यायाधीश बनाया गया है। अब उड़ीसा की बात करते हैं तो यहाँ पर अभी जल्दी में मो जीवन पहल और मो प्रतिभा पहल की शुरुआत अभी जल्दी में ही की गई थी। और यहाँ पर जो है अभी जल्दी में वंदे उत्कल जननी को नए राज्य गान के रूप में लिया गया है। अभी जल्दी में ही मो जीवन पहल और मो प्रतिभा पहल की शुरुआत की गई थी। उड़ीसा के सीएम यानी नवीन पटनायक जी को अभी जल्दी में hero of the animal award से सम्मानित किया था पेटा ने। पेटा एक जानवरों के लिए काम करने वाली संस्था का नाम है। और उड़ीसा में Salkoria tiger reserve, Simlipal national park और चिल्का झील यहीं पर है। यहाँ की राजधानी है भुवनेश्वर। यहाँ के सीएम है नवीन पटनायक और गवर्नर है गणेशी लाल। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि यहाँ की जो वेल्लर द्वीप थी है, मतलब उसे जो है उसका नाम बदल करके एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो इसका सी ऑप्शन सही है, कर्नाटक। कर्नाटक गवर्नमेंट ने अभी जल्दी में ही ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है।
कर्नाटक गवर्नमेंट ने क्लास फिफ्थ तक ऑनलाइन क्लासेस बंद करवा दी है, क्योंकि कर्नाटक गवर्नमेंट का मानना है कि जो छोटे लेवल के बच्चे हैं उनका सिलेबस तो पूरा हो जाता है ऑनलाइन क्लास से, लेकिन वो विकसित नहीं हो पाते हैं। इसीलिए उन्होंने एक मीटिंग बुलाई जिसमें बहुत सारे एक्सपर्ट थे और उन्होंने सलाह दिया कि जो क्लास फिफ्थ तक है, यानी छोटे बच्चों का जो लेवल है प्राइमरी सेक्शन, उसको जो है बंद करवा दिया गया है। अब वो वहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस नहीं चलती हैं। अगर कर्नाटक की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है अभी है, जल्दी में हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है वन फोर फोर वन ज़ीरो और कोरोना वॉच ऐप अभी जल्दी में लॉन्च किया गया है और कोविड नाइन्टीन राहत कोष के लिए फंड इकट्ठा करने के लिए अभी जल्दी में ऑनलाइन शतरंज टूर्नामेंट की स्टार्टिंग की गई है। कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु और यहाँ के सीएम हैं वी एस येदियुरप्पा और गवर्नर हैं वाजू भाई वाला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जगदीश मुखाटी का निधन हुआ है, वे कौन थे? इसका ए ऑप्शन सही है अभिनेता। वे एक टीवी एक्टर थे जो बहुत ही लोकप्रिय थे, उनका भी जल्दी में ही निधन हो गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नौकरी पोर्टल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सी ऑप्शन सही है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने अभी जल्दी में नौकरी पोर्टल ऐप लॉन्च किया है। ये इसलिए लॉन्च किया गया था कि जितने भी आईआईटी सेक्टर में जॉब करने वाले लोग हैं, जो अब कोरोना महामारी से उनकी जॉब प्रभावित हो गई है और अब वे बैठे हुए हैं, तो उनके लिए, उनको रोजगार देने के लिए, उनसे काम लेने के लिए पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने नौकरी पोर्टल ऐप लॉन्च किया है। अब हम पश्चिम बंगाल की बात करते हैं तो यहाँ पे सुंदरवन नेशनल पार्क है, जलपाला और महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और यहाँ की राजधानी है कोलकाता और कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ शहर है। यहाँ के सीएम है ममता बनर्जी और गवर्नर है जगदीश धनखड़। अब नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में महासागरों के गहरे बिंदु तक पहुंचने वाली पहली महिला कौन बनी? तो इसका बी ऑप्शन सही है कैथू सुलियन। ये महासागर के गहरे बिंदु तक पहुंचने वाली प्रथम महिला बनी है और ये अंतरिक्ष पर चलने वाली भी पहली महिला बनी है। आपको ये ध्यान रखना है कि अंतरिक्ष में पहुंचने वाली नहीं, चलने वाली पहली महिला भी थी। अब हमारा कल का आंसर है, कल का क्वेश्चन था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने हंड्रेड परसेंट फ्री प्रवेश की घोषणा की है, यानी कि जो एडमिशन के टाइम पे चार्ज लगता था उसको फ्री करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर था असम। असम गवर्नमेंट ने अब जो कॉलेजों में, यानी जो यूनिवर्सिटी में हम लोग एडमिशन लेते हैं, उस पर जो फीस लगती थी, एडमिशन फीस, उसको माफ़ कर दिया है।
आज का हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में जारी खाद्य सुरक्षा सूचकांक में शीर्ष पर कौन रहा है? इसके चार ऑप्शन हैं, आपको सही ऑप्शन चुन करके कमेंट बॉक्स में देना है और आंसर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें आपको पता है वो सारी चीज़ें लिख दिया करिए। ये था आज का हमारा करंट अफेयर और उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जो मैंने आपको बता दिए। अब ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए, करंट अफेयर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हमारा Facebook group है जिस पे डेली क्वेश्चंस अपलोड होते हैं, आप उसको ज्वाइन करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है और वहाँ पर आप अपना भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you.